Hello students, I am Ajit sir, welcome to Sadguru ITI. हम लोग पढ़ रहे थे फर्स्ट ईयर के वर्कशॉप कैलकुलेशन। इसके पिछले लेक्चर में हम स्पीड एंड वेलोसिटी के कुछ न्यूमेरिकल किए थे, वो सॉरी वास्तविक प्रश्न किए थे, और आज हम न्यूमेरिकल करते हैं, कुछ न्यूमेरिकल कर भी चुके हैं। तो चलिए देखिए, क्वेश्चन दिया हुआ है कि यदि एक कार 80 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से त्वरित होती है, यदि एक कार 80 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से त्वरित होती है तथा 100 किलोमीटर प्रति घंटा की गति को 6 सेकंड में प्राप्त करती है तो त्वरण का मान क्या होगा। तो देखिए, आपको चाल दिया हुआ है, चाल यानी यू बराबर, यानी शुरुआती चाल कितना दिया है, 80 किलोमीटर प्रति घंटा। तो हम इसे मीटर पर सेकंड में चेंज करेंगे तो किलोमीटर को मीटर में चेंज करेंगे तो 1000, और इस घंटा को सेकंड में चेंज करेंगे तो साठ गुणे साठ, तो जीरो से जीरो कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल, दो पाँच दस, दो तीन आई छः, तो दो से चालीस बार में दो तीन आई छः, यानी चालीस पचे दो सौ बटा में कितना हो जाएगा, नौ मीटर पर सेकेंड। ओके, आगे देखिए, और वी बराबर, वी बराबर मतलब अंतिम चाल कितना है, सौ, तो सौ को एक हज़ार से गुना करेंगे और इसको भी साठ गुणे साठ करेंगे। तो कैलकुलेशन करने के बाद जीरो से जीरो कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल, दो पाँच दस, दो तीन छः, दो से काटेंगे तो पचास बार में और दो तीन छः, तो कितना हो जाएगा, ढाई सौ बटा में नौ हो जाएगा। ओके, मीटर पर सेकेंड हो जाएगा। अब देखिए आगे आपसे बोल रहा है त्वरण, तो त्वरण बराबर आप लोग को फार्मूला याद होगा, ए बराबर वी माइनस यू बटा में टी। तो वी कितना दिया है, ढाई सौ बटा में नौ माइनस दो सौ बटा में नौ अपॉन समय कितना दिया है, छः सेकेंड। ओके, अब देखिए छः सेकेंड दिया हुआ है, तो हम इसे कैलकुलेशन इसको करेंगे तो ये कितना हो जाएगा आपको, ये कैलकुलेशन करने के बाद एलसीएम लेंगे तो नौ और घटाएंगे तो पचास, ओके, और गुने इसको पलटेंगे तो एक बटा छः हो जाएगा। ओके, और देखिए कट रहा है तो दो से काटेंगे तो पच्चीस बार में, दो से काटेंगे तो तीन बार में, पच्चीस से कम पच्चीस और न तीन सत्ताईस। जब इसको कैलकुलेशन करेंगे तो आंसर आ जाएगा zero point nine two nine two metre second square. Okay, metre second square हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। एक बार और बता देता हूँ, देखिए चाल अस्सी दिया है तो हम इसे मीटर पर सेकंड में चेंज किए क्योंकि किलोमीटर में है तो मीटर को किलोमीटर को मीटर में चेंज करेंगे तो एक हज़ार तो और समय घंटा को सेकंड में चेंज करेंगे तो साठ गुणे साठ, दो सौ बटा में नौ मीटर सेकंड हो जाएगा। ऐसे ही वी का मान निकालेंगे और फार्मूला लगा देंगे वी माइनस यू कैलकुलेशन, इसको सॉल्व करेंगे तो नौ और घटा हुआ है तो घटा देंगे, पलट देंगे एक बटा छः कैलकुलेशन करने के बाद। चलिए अगला प्रश्न अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न, यदि एक व्यक्ति 30 किलोमीटर दूरी को 6 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करता है तथा शेष दूरी 40 किलोमीटर को 5 घंटे में तय करता है तो कुल यात्रा में औसत चाल कितनी होगी? ठीक है, मैं आप लोग को औसत चाल पढ़ाया हूँ। औसत चाल किसे कहा जाता है? कुल दूरी बटा में कुल समय। तो देखिए कुल दूरी अगर निकालेंगे तो कुल दूरी कितना हो जाएगा? तो तीस प्लस चालीस दिया हुआ है तीस किलोमीटर और चालीस किलोमीटर कितना हो जाएगा? सत्तर किलोमीटर। अगर कुल समय निकालेंगे तो कुल समय बराबर इधर दिया हुआ है तीस किलोमीटर दूरी छः किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, तो हमारा एक समय इधर भी निकलेगा और एक समय ये पाँच घंटा ये है। तो पहले कुल समय बराबर समय बराबर क्या होता है? दूरी बटा में चाल। तो दूरी कितना दिया है? तीस और बटा में छः, ये समय निकल के आ जाएगा। और फिर अलग से समय कितना दिया है? पाँच घंटा। हम ये जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा? पाँच घंटा। ओके, तो देखिए ये कितने बार में चला जाएगा? छः पचे तीस, यानी हो जाएगा पाँच घंटा। ओके, अब फार्मूला लगा देते हैं औसत चाल का। तो औसत चाल बराबर होता है, औसत चाल बराबर क्या होता है? कुल दूरी बटा में कुल समय। तो कुल दूरी कित कुल दूरी कितना है? तो सत्तर, और कुल समय कितना है? सॉरी ये दस घंटा है। कुल समय कितना है? दस घंटा। तो हम इसको कैलकुलेशन करेंगे तो कितना हो जाएगा? आपको सात किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। ओके, सात किलोमीटर प्रति घंटा। कुल दूरी देखिए तीस प्लस चालीस सत्तर किलोमीटर। कुल समय, समय बराबर क्या होता है? दूरी बटा में चाल, क्योंकि इससे भी एक समय निकल के आएगा। तो तीस बटा में छः तो कितना हो जाएगा? पाँच। और पहले एक और दिया है समय पाँच घंटा, दोनों जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? दस घंटा। औसत चाल बराबर क्या होता है? कुल दूरी बटा में कुल समय। कुल दूरी कितना है? सत्तर। कुल समय कितना है? दस। कैलकुलेशन करेंगे सात किलोमीटर प्रति घंटा। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। Thank you students.